Hi friends, welcome to Law Mate. I am Muskan Mandhyan, your legal guide. So guys, हमसे रिक्वेस्ट की गई थी कि आप प्लीज़ feminism पर एक वीडियो बनाइए, बट मेरे पास टाइम बहुत कम है यार, मैं किसी चीज़ में बिजी हूँ, इस वजह से मैं बहुत ही शॉर्ट नोटिस पर ये वीडियो बना रही हूँ। तो स्लाइड्स इतनी साफ नहीं है, मैंने बुक से ही रीड किया, उसी में मार्क किया है और उसे ही स्लाइड्स के रूप में बना दिया है। सो, मैंने इस टॉपिक को पढ़ाने के लिए जो बुक यूज़ करी है यार, that is OP Gauba, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। प्लीज़ अगर आप खरीदने वाले हो तो वहाँ से खरीद लेना, मुझे थोड़ा सा कमीशन मिल जाएगा, राइट। इतनी सी हेल्प कर देना यार मेरी। सो, आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मुझे ध्यान से सुनते रहिए एंड वीडियो को पॉज करके नोट्स बनाते रहिए। And let's start. So feminism women की ही बात करता है, ठीक है, उनके लिए कंसर्न्ड है feminism, ठीक है, ये वुमेन के लिए ही बात करता है बिकॉज feminism है, इससे समझ में भी आ रहा है कि कुछ कुछ वुमेन से रिलेटेड होने वाला है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो समझने वाली चीज़ है, ये वुमेन के लिए बात तो करता है, role of women in society in relation to men, ठीक है, मेन से रिलेटेड क्या रोल है वुमेन का, ठीक है, मेन के कंपैरिजन में वुमेन का क्या रोल है उसके बारे में बात कर रहा है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कीवर्ड है हमारे लिए, इन रिलेशन टू मेन, ठीक है, in relation to men, role of women in society in relation to men, यानी जब आदमी की बात होती है तो औरत का क्या रोल होता है सोसाइटी में, ठीक है, एक तरीके से कंपैरिजन कर रहे हैं हम, समझ रहे हो, in relation to men. It holds that women have suffered and are still suffering, ठीक है, इसने ये बताया कि वुमेन ने पास्ट में काफ़ी ज़्यादा सफ़र किया है बिकॉज ऑफ देयर सेक्स। अब हम यहाँ पे आगे सेक्स और जेंडर के बीच में डिफरेंस समझने वाले हैं। ये मुझे बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा था क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में भी काफ़ी जगह सेक्स लिखा होता है, काफ़ी जगह जेंडर लिखा होता है, राइट। तो नॉर्मल पैरेलेंस की भाषा में जब हम नॉर्मली बात करते हैं और सेक्स और जेंडर को हम एक तरीके से सेम ही समझते हैं, लेकिन feminism में सेक्स और जेंडर का मतलब दूसरा होता है, ठीक है। सो हम सेक्स और जेंडर के बीच में भी डिफ्रेंशिएट करेंगे और उसका मीनिंग समझेंगे, ठीक है। तो एक तरीके से feminism हमें इनजस्टिस से बचाता है, ठीक है, वुमेन को इनजस्टिस से बचाता है। ये एक तरीके की वॉइस है, ठीक है, एक तरीके की वॉइस है, प्रोटेस्ट की वॉइस है, किसके अगेंस्ट? जो इंफीरियर स्टेटस दिया गया है वुमेन को सोसाइटी में कि you know औरत अबला है, वो कुछ कर नहीं सकती, कमज़ोर है, चार दीवारी के अंदर ही उसे रहना चाहिए। तो ये सारी जो चीज़ें हैं इसके अगेंस्ट है feminism. Feminism बोलता है नहीं, वुमेन कमज़ोर नहीं है। तो ये एक तरीके की वॉइस है प्रोटेस्ट की। सो वुमेन कमज़ोर है, वुमेन कुछ कर नहीं सकती, ये कहाँ से निकल कर आया है ये सब कुछ? ये जो आइडियाज़ हैं ये कहाँ से निकल कर आए हैं? पेट्रियार्की से निकल कर आए हैं, मेल डोमिनेटेड सोसाइटी से निकल कर आए हैं, जहाँ पे आदमी ही सब कुछ होता है, आदमी स्ट्रांग होता है, आदमी रोते नहीं है। ये सारी चीज़ें कहाँ से निकल कर आई हैं? मेल डोमिनेटेड सोसाइटी से निकल कर आई हैं, राइट।
सो सोसाइटी के कॉन्टेक्स्ट में हमें सेक्स और जेंडर के बीच में डिफरेंस समझना ज़रूरी है, राइट। सो जब हम सेक्स की बात कर रहे हैं तो हम यू नो बायोलॉजिकल डिफरेंसेस की बात कर रहे हैं। मेल और फीमेल में बायोलॉजिकल डिफरेंसेस क्या है, ठीक है। मेल्स को मूछें आती हैं, राइट, तो ये सारी चीज़ें गर्ल्स में नहीं होती है। तो हम एक तरीके से बायोलॉजिकल डिफरेंसेस की जब बात कर रहे होते हैं तब हम सेक्स की बात करते हैं, समझ रहे हो। जब बायोलॉजिकल हमारी बॉडी में क्या डिफरेंस है, शारीरिक रूप से हमारे अंदर क्या डिफरेंसेस है, जब इसकी हम बात करते हैं तब सेक्स की बात आती है। अब जेंडर समझते हैं क्या है। जेंडर का मतलब ये होता है जो हमारे कल्चर ने हमें पर्सनालिटी दी है, जो हमारा कल्चर है उसने हमारी पर्सनालिटी को कैसे शेप किया है, उसने क्या डिफरेंसेस लाए हैं आदमी और औरत के बीच में, तब हम जेंडर की बात करते हैं। हमारे कल्चर ने क्या डिफरेंसेस दिए हैं एक आदमी को और एक औरत को, क्यों हमारा और कैसे हमारा कल्चर एक आदमी और औरत के बीच में डिफरेंस क्रिएट करता है, ठीक है, तब जेंडर वर्ड का यूज होता है। सो नेचर ने हमें मेन और वुमेन में डिवाइड किया है, ठीक है। भगवान ने सोसाइटी में औरत बनाई और एक मर्द बनाया, ठीक है, औरत बनाई और एक मेल बनाया, लेकिन जो हमारे स्टेटस है, जो उनका रोल है, जो उनकी पर्सनालिटी है, वो उनके कल्चर ने उन्हें दी है, वो उनकी सोसाइटी ने उन्हें दी है, ठीक है। भगवान ने तो हमें बना दिया, दैट्स फाइन, दो जेंडर्स दे दिए भगवान ने, ठीक है, एक मेल एक फीमेल, लेकिन जो उनकी पर्सनालिटी होगा, जो उनका स्टेटस होगा, जो उनकी रोल होगा, वो सोसाइटी ने हमें दिया है, समझ रहे हो, वो कल्चर ने हमें दी है पर्सनैलिटी। ध्यान से समझना इस चीज़ को, प्लीज़ थोड़ा ध्यान देना। जब हम लोग बोलते हैं फेयर सेक्स, ठीक है, कि वो लड़की गोरी है, वो लड़की यार कमज़ोर है, अच्छा अच्छा लेडीज़ फर्स्ट, प्लीज़ आप पहले बैठिए, आप लेडी हैं, तो ये सब क्या है? ये है, यहाँ हम सेक्स की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ बायोलॉजिकल डिफरेंस की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ हम जेंडर की बात कर रहे हैं। ये हमारे कल्चर ने हमें सिखाया कि भाई लेडीज़ फर्स्ट, लड़कियां कमज़ोर होती, हाथ मत उठाया करो, ठीक है, ऊंची आवाज़ में बात मत करो, तुम लड़की हो, ऐसे कपड़े मत पहनो, तुम लड़की हो। तो ये सारी चीज़ें हमारे कल्चर ने दी है हमें, ठीक है, हमारे सेक्स ने नहीं, समझ रहे हो। बायोलॉजिकल डिफरेंस की वजह से ये नहीं हो रहा है, ये हो रहा है जेंडर की वजह से, और जेंडर कल्चर से आता है, समझ गए। सो जेंडर हमें एक तरीके से क्या बता रहा है कि मैन एंड वुमेन में क्या डिफरेंस है, उनके सोशल स्टेटस में क्या डिफरेंस है, राइट। एक तरीके से हमें ये बताता है, एक फैक्ट ये हमें देता है कि वुमेन जो है सोसाइटी में नीचे है काफ़ी, उनका स्टेटस जो है जो है वो काफ़ी नीचे है, उनकी जो वैल्यू है वो काफ़ी कम है सोसाइटी में। ये सारी चीज़ें जेंडर से निकल कर आती हैं। तो अब बारी आती है कि भाई फेमिनिस्ट थॉट जो है, जो ये फेमिनिस्ट आइडिया है, ये किस पे फोकस करता है, सेक्स पे फोकस करता है या जेंडर पर? आई गेस अभी तक आप समझ गए होंगे, ये जेंडर पर फोकस करता है, ठीक है, ये जेंडर के पर्सपेक्टिव को बदलने पे ध्यान देता है।
feminism एक तरीके से कहता है कि सोसाइटी में कल्चरल ट्रांसफॉर्मेशन होना ज़रूरी है। जो हमारा कल्चर है ना, जो हमारे दकियानूसी विचार है ना, ठीक है, जो हमारी स्टीरियोटाइपिकल थिंकिंग है, इसका बदलना बहुत ज़रूरी है। जो लकीर के फ़कीर जो हैं, वो जो पड़े हुए हैं इतने सारे सोसाइटी में, उनका बदलना ज़रूरी है, सोच बदलना ज़रूरी है, ये कहता है feminism. ये चाहता है कि वुमेन का status social and political life में बदले, उसे सही से रखा जाए, समझ रहे हो? अब कल्चर का एक लाइन में यार पे मैंने मीनिंग लिखा हुआ है, देखो समझ लो। Culture usually refers to certain distinctive features of different community. हर कम्युनिटी के कुछ अलग अलग फीचर्स होते हैं, कुछ अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, ठीक है, उसी को कल्चर का नाम दिया जाता है। अब हर सिविलाइज्ड वर्ल्ड में यार, ठीक है, चाहे वो जितना भी सिविलाइज्ड हो, आपको मेल और फीमेल के बीच में डिफरेंस ज़रूर देखने को मिलेगा, समझ रहे हो? ऑपोजिट पैटर्न्स आपको देखने को मिलेंगे हर कल्चर में। सो, हर कल्चर में हमें जो डिफरेंट एटीट्यूड देखने को मिलता है मेल एंड फीमेल के टूवर्ड्स, इसे दो पैटर्न्स में डिवाइड किया जा सकता है, मैस्कुलिनिटी एंड फेमिनिटी। ओके, ये दो चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। तो मैस्कुलिनिटी में फॉर एग्जाम्पल इसका ये क्या क्या इंक्लूड करता है, मैस्कुलाइन जेंडर क्या क्या इंक्लूड करता है? अग्रेसिवनेस, गुस्सा, लॉजिकल आउटलुक के मतलब वो बुद्धि से सोचते हैं, ठीक है, कंट्रोल ऑफ इमोशनल एक्सप्रेशन, ठीक है, मतलब रोते नहीं है लड़के भाई, कुछ भी हो जाए रोएंगे नहीं, ठीक है, बिकॉज वो लड़के हैं। एटीट्यूड ऑफ डोमिनेंस, एक तरीके से ये डोमिनेट करते हैं, कंट्रोल करने वाली आदत होती है इनकी। वाइल फेमिनिटी ये क्या बताती है हमें, इज एसोसिएटेड विद पीसफुलनेस, लड़कियां थोड़ी शांत होती हैं, पीसफुल होती हैं, कौन बोला। इंट्यूटिवनेस, ठीक है, इंट्यूटिव होती हैं, जल्दी समझ सकते हैं उन्हें। इमोशनल एक्सप्रेसिवनेस, रोती बहुत जल्दी हैं, ठीक है, एंड सबमिसिव, ठीक है, उन्हें इजीली कंट्रोल किया जा सकता है। ये सारी चीज़ें हमारे कल्चर में हमें देखने को मिलती हैं बिकॉज इन दो एस्पेक्ट्स की वजह से, एक मस्कुलिनिटी और एक फेमिनिटी, इन दो चीज़ों की वजह से हमें देखने को मिलती हैं ये सारी चीज़ें, क्योंकि हमारा कल्चर इन्हीं दो एटीट्यूड से शेप हुआ है, इन्हीं दो चीज़ों से बना है, ठीक है, इन्हीं दो चीज़ों में डिवाइड कर देता है वो मेल और फीमेल के स्टेटस को या उनके रोल को। हाँ, जो मैंने चीज़ें बताई इनमें कुछ कुछ बदलाव भी हो सकता है, ठीक है, किसी लड़की की पर्सनैलिटी काफ़ी ज़्यादा डोमिनेटिंग भी हो सकती है, कोई लड़का रो भी सकता है, है ना, तो कुछ कुछ चीज़ें बदली भी जा सकती हैं, समझ रहे हो। कहीं कहीं पे आपको देखने को मिलेगा कि वाइफ काफ़ी ज़्यादा सबमिसिव है अपने हस्बैंड के टूवर्ड्स, ठीक है, मतलब उसे उसका हस्बैंड उसे ईजिली कंट्रोल कर रहा है। कहीं पे आपको उल्टा देखने को मिलेगा, है ना।
सो, ऐसा, ठीक है, सो ऐसा हमें देखने को मिलता है कहीं पे वाइफ अपने हस्बैंड की हर बात मान रही है, लेकिन वो अपने बच्चों की हर बात नहीं मान रही है, अपने बच्चों को वो कंट्रोल कर रही है, उसका हस्बैंड इतना कंट्रोल नहीं कर पा रहा है। तो ये रोल जो है ये बदलता रहता है, ठीक है, काफ़ी जगह आपको बदला हुआ भी नजर आएगा। सो वुमेन कितनी ज़्यादा सबमिसिव होगी, उसे कितना ज़्यादा कंट्रोल किया जा सकता है, ये अलग अलग हो सकता है, ठीक है, वरी कर सकता है, एक केस से दूसरे केस में डिफरेंट हो सकता है। ज़रूरी नहीं है हर जगह इक्वली आप वुमेन को कंट्रोल कर रहे हो। यहाँ भी अगर आप इंडिया में ज़्यादा कंट्रोल कर सकते हो, ज़रूरी नहीं आप बाहर उतना ही कंट्रोल कर पाओ। तो ये चीज़ें बदलती रहती हैं। तो ये जो कॉन्सेप्ट जो हमने दो ठो डिस्कस किए, मस्कुलिनिटी एंड फेमिनिटी, इसी वजह से मेल डोमिनेंस डोमिनेंस इंक्रीज हुआ है सोसाइटी में, ठीक है। इसी वजह से ही जो लड़के हैं वो ज़्यादा कंट्रोल कर रहे हैं लड़कियों को, समझ रहे हो, जो सोशल कंट्रोल है वो ज़्यादा बढ़ा है। इन दो कॉन्सेप्ट की वजह से ही सोशल कंट्रोल इंक्रीज हुआ है। सो, इन दो कॉन्सेप्ट की वजह से सोसाइटी इस तरीके से बंध गई है यार कि अगर कोई लड़की कंट्रोल करने की कोशिश करती है किसी लड़के को तो कहा जाता है कि वो लड़की इनडिसेंट है, उसे तमीज़ नहीं है। बट वहीं पे अगर ये कोई लड़का करता है तो उसके ऊपर क्वेश्चन नहीं किया जाता है। क्यों नहीं क्वेश्चन किया जाता है? बिकॉज इन दो कॉन्सेप्ट की वजह से। मस्कुलिनिटी ने कहा कि भाई लड़के ही कंट्रोल करेंगे लड़कियों को। अब ये चीज़ें कब से चली आ रही हैं, कितने पुराने टाइम से चली आ रही हैं, तो ये इतनी जल्दी लोगों के दिमाग से नहीं जाएंगी। इसी वजह से अगर थोड़ा सा भी रोल बदलता है वुमेन का, थोड़ा सा भी वो खुद को बदलने की कोशिश करती है तो क्वेश्चन मार्क लगा दिया जाता है। तो ये जो सो कॉल्ड एक्सपेक्टेशन नहीं है कि वुमेन को हमेशा झुक के रहना चाहिए, हमेशा बात माननी चाहिए, लड़कों को कभी रोना नहीं चाहिए, लड़कों को कंट्रोल करना चाहिए, तो ये जो एक्सपेक्टेशन हमारी जुड़ गई है एक तरीके से, समझ रहे हो, इन दो लोगों से, इन दो जेंडर्स से हमारी एक्सपेक्टेशन जुड़ गई है कि हाँ मैं एक्सपेक्ट कर, अगर कोई लड़की पैदा होती है तो मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि you know, अगर एक एग्जाम्पल ले लो, किसी हॉस्पिटल में जब कोई लड़का पैदा होगा तो नर्सें काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती हैं बिकॉज उन्हें मिठाई मिलेगी, अब पैसा मिलेगा। वहीं पर अगर कोई लड़की पैदा हो गई तो उनका मुंह देखा करो, उतर जाता है कि भाई साहब अब घर वाले कुछ नहीं देने वाले, भागने वाले हैं अब ये लोग यहाँ से, बिकॉज लड़की पैदा हो गई है। तो ये क्या है, ये हमारी एक्सपेक्टेशन जुड़ गई ना कि अगर लड़का पैदा होगा तो हमें मिलेगा, तो ये मेरी एक्सपेक्टेशन जुड़ी है। तो ये एक्सपेक्टेशन ही कारण है जेंडर इनइक्वालिटी का सोसाइटी में। सो जीन जैक्स रूसो ने नेचुरल इनइक्वालिटी और कन्वेंशनल इनइक्वालिटी के बीच में डिफरेंस लाया है, ठीक है, एक डिफरेंस दिया है मैं नेचुरल इनइक्वालिटी और कन्वेंशनल इनइक्वालिटी के बीच में। लेट्स अंडरस्टैंड ये चीजें क्या है। Natural inequality describes the inequality of age, health, beauty, physical and intellectual capacities of different people, ठीक है, which are created by nature. साफ बात है भाई, नेचुरल इनइक्वालिटी है, है ना। तो नेचुरल इनइक्वालिटी क्या बताती है? एज से रिलेटेड इनइक्वालिटी हो सकती है, ठीक है, मैं बड़ी हूँ वो छोटा है, ठीक है। हेल्थ से रिलेटेड इनइक्वालिटी हो सकती है, खूबसूरती से रिलेटेड इनइक्वालिटी।
फिजिकल इनइक्वालिटी, इंटेलेक्चुअल बुद्धि में इनइक्वालिटी जो आती है, ठीक है, उससे रिलेटेड। तो ये हर इंसान के बीच में होती है क्योंकि ये हमें भगवान ने दी है, किसी को कैसा बनाया है, किसी को कैसा बनाया, ठीक है, तो ये नेचुरल इनइक्वालिटी है, समझ रहे हो। तो these inequalities are largely unalterable, इन्हें बदला नहीं जा सकता। किसी की बुद्धि कम है, किसी की ज़्यादा है, किसी की हेल्थ कैसी है, किसी की कैसी है, तो इसे हम बदल नहीं सकते, ये हमें भगवान ने दे दिया है, ये हमें नेचर ने दे दिया है। अब बारी आती है कन्वेंशनल इनइक्वालिटीज़ की, ये हमारे काम की है। कन्वेंशनल इनइक्वालिटीज़ क्या है? जैसे कि किसी के पास ज़्यादा पैसे हैं, किसी के पास कम, किसी की ज़्यादा इज्जत है, किसी की कम, ठीक है, किसी के पास ज़्यादा ताकत है, किसी के पास कम। तो ये इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल डिफर करती हैं, ठीक है, किसी के पास ज़्यादा हो सकता है, किसी के पास कम। अब इनको, इनइक्वालिटीज़ को हम चेंज कर सकें, चेंज कर सकते हैं, राइट, इन्हें हम बदल सकते हैं। मेहनत करके पैसा कमा लेंगे, हम भी अमीर हो जाएंगे, ठीक है, थोड़ी और वर्क करेंगे खुद के ऊपर तो पावरफुल हो जाएंगे। तो इन चीज़ों को बदला जा सकता है, राइट। तो ये लेकिन कन्वेंशनल इनइक्वालिटीज आती कहाँ से हैं? ये आती हैं सोशल अरेंजमेंट्स की वजह से। हमारी सोसाइटी ने ये इनइक्वालिटी क्रिएट की है, ठीक है। जिसके पास ज़्यादा पैसा होता है उसके पास जाके लोग झुकते हैं, उसके वो सलाम ठोकते हैं, उसकी बात मानते हैं। तो कन्वेंशनल इनइक्वालिटीज इंसान ने बनाई है, नेचुरल इनइक्वालिटीज भगवान ने दी है। कन्वेंशनल इनइक्वालिटीज को हम बदल सकते हैं, नेचुरल इनइक्वालिटीज को हम नहीं बदल सकते। सो जो सोसाइटी में जो डिवीजन है, ठीक है, मेल और फीमेल के बीच में, ये एक तरीके की नेचुरल इनइक्वालिटी है, ठीक है, बिकॉज ये डिवीजन सेक्स के बेसिस पर है, इसीलिए नेचुरल इनइक्वालिटी है कि वो लड़का है, मैं लड़की हूँ, राइट। लेकिन जो जेंडर बेस्ड इनइक्वालिटी सोसाइटी में है, समझ रहे हो, सेक्स के बेसिस पे जो इनइक्वालिटी है वो नेचुरल इनइक्वालिटी है, ठीक है, वो भगवान ने ऐसे बना के भेजा है। लेकिन जो जेंडर के बेसिस पे इनइक्वालिटी है, जो कल्चर ने इनइक्वालिटी क्रिएट की है, वो कन्वेंशनल इनइक्वालिटी है, समझ रहे हो, वो इंसान ने बनाई है, वो हमारे कल्चर ने बनाई है। सो अभी रिसेंटली क्या हो रहा है, जेंडर बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट लड़ाई चल रही है, उसी के अगेंस्ट प्रोटेस्ट चल रहा है, राइट। कह, कहा जा रहा है कि जेंडर बेस्ड इनइक्वालिटी को हटाया जाए और एक तरीके से वुमेन की पोजीशन इंप्रूव होनी चाहिए सोसाइटी में, राइट। वुमेन को जस्टिस मिलना चाहिए, जो क्राइम्स हो रहे हैं वुमेन के अगेंस्ट वो कम होने चाहिए, इक्वल स्टेटस और अपॉर्चुनिटीज मिलनी चाहिए वुमेन को, जो कि उन्हें पहले के समय में नहीं मिली, वो अब मिलनी चाहिए। सो स्टार्टिंग से कैसा चलता है, स्टार्टिंग से ऐसा चलता है कि वुमेन जो होती है, जो औरत होती है, उसे ज़्यादातर समय घर पे बिताना चाहिए, घर के काम करने चाहिए, बच्चों को पालना चाहिए, है ना, उसे अपनी पर्सनालिटी को निखारने का वक्त मिलता ही नहीं है और ये बचपन से ही सारी चीज़ें स्टार्ट हो जाती हैं। उन्हें ऐसा बताया जाता है कि उन्हें घर के ही कामों को संभालना चाहिए, जो बाकी की ज़िंदगी है, जो बाहर की ज़िंदगी है, जो बाकी की दुनिया है, उसमें इंटरेस्ट नहीं रखना चाहिए, ठीक है।
स्टार्टिंग से ही जब वो लड़कियां रहती हैं, जब वो छोटी रहती हैं, तो पर्सनल रिलेशंस पर उन्हें ध्यान देना सिखाया जाता है कि रिश्तेदारी में ज़्यादा ध्यान दो, ठीक है, जो बाहर की चीज़ें हैं या जो खुद की सक्सेस है, पर्सनल सक्सेस है, उस पर ध्यान मत दो, समझ रहे हो। लड़कों को क्या सिखाया जाता है कि आपको फर्म रहना है, ठीक है, आपको दर्द हो रहा है लेकिन रोना नहीं है, अग्रेसिव रहना है। लेकिन गर्ल्स को क्या सिखाया जाता है, ओबीडियंट रहना है, जो कहा जा रहा है वो मानो, शर्माना है तुम्हें, शर्म नहीं आ रही फिर भी शर्माओ, तुम्हें कंट्रोल किया जा रहा है तो कंट्रोल हो जाओ, क्वेश्चन मत करो किसी चीज़ पर। बॉयज़ को क्या कहा जाता है कि आपको डॉक्टर्स बनना है, इंजीनियर बनना है, लॉयर बनना है। गर्ल्स को क्या कहा जाता है कि आपको स्कूल टीचर बनना है, नर्स बनना है, सेक्रेटरीज बनना है, ठीक है। तो ये जो एक्सपीरियंस है, सो ये जो एक्सपीरियंस है ये वुमेन के काम नहीं आता है पॉलिटिकल करियर में, समझ रहे हो? अगर किसी को, किसी वुमेन को पॉलिटिक्स में जाना है तो ये सारी चीज़ें उसके काम नहीं आने वाली हैं। थोड़ा सा आप मैरी वॉलस्टोन क्राफ्ट के बारे में भी समझ सकते हो, ठीक है, इन्होंने काफ़ी बड़े बड़े काम किए हैं यार। तो इन्होंने क्या किया, women was not only restricted from voting but was deemed unfit for education, ठीक है। तो पहले क्या होता था लंदन और इंग्लैंड में यार, वुमेन के पास राइट नहीं था वोटिंग का, ठीक है, इवन उन्हें एजुकेशन के लायक भी नहीं समझा जाता था कि लड़कियां पढ़ा के करेंगे क्या, है ना। काफ़ी सारे ऑक्यूपेशंस में वुमेन को नहीं आने दिया जाता था, लीगल राइट नहीं थे, लीगल राइट नहीं था वुमेन के पास कि वो कोई प्रॉपर्टी होल्ड कर सकती है, कि इस प्रॉपर्टी की मालिक बन सकती है वुमेन, ऐसा भी कहा जाता, इसके भी लायक नहीं थी वुमेन। वुमेन अपने हस्बैंड को डिवोर्स नहीं दे सकती थी, चाहे भले ही उसका हस्बैंड उसे पीट रहा है। तो वॉल्स वॉलस्टोन क्राफ्ट ने इन सारी चीज़ों को फोर्सफुली चैलेंज किया था, ठीक है, उन्होंने इन सारी चीज़ों को चैलेंज किया था और उन्होंने कहा क्या कहा कि हमें इक्वल राइट्स चाहिए वुमेन के लिए, वुमेन इंफीरियर नहीं है। She argued that women like men are rational individuals and have equal rights, ठीक है, वुमेन भी अपने लिए सोच सकती हैं, वो रैशनल क्रीचर्स हैं, उन्हें भी इक्वल राइट्स मिलना ज़रूरी है। She established the principles on which campaigns for women rights for education, employment, property, ठीक है, ये सारे कैंपेन्स चले इन्हीं की लीडरशिप में कि वुमेन को एजुकेशन मिलनी चाहिए, एम्प्लॉयमेंट मिलनी चाहिए, प्रॉपर्टी राइट्स होने चाहिए, वोट वोट करने के लिए you know women को राइट्स मिलने चाहिए कि वो, वो वोट कर सकें। फिर जॉन स्टुअर्ट मिल आए, इन्होंने भी यार वुमेन के लिए काफ़ी कहा। इन्होंने कहा कि sought to demonstrate that women were in no way inferior to men in their talents, ठीक है, वुमेन के पास भी बहुत ज़्यादा टैलेंट है, ज़रूरी नहीं है सारा टैलेंट मैन के पास ही है, वुमेन के पास भी है। ये किसने कहा? जॉन स्टुअर्ट मिल ने। एंड उन्होंने कहा कि वुमेन को भी यार पूरे पूरे लीगल और पॉलिटिकल राइट्स मिलने चाहिए जो कि मेल्स को मिलते हैं। सो, जो नाइनटीन्थ सेंचुरी की फेमिनिस्ट थ्योरी है उसका फोकस यही था कि वुमेन के रास्ते से एजुकेशनल बैरियर्स हटाए जाएं, प्रोफेशनल बैरियर्स हटाए जाएं, उसे एजुकेशन मिले, वो प्रोफेशन कर सके। सो वेस्टर्न वर्ल्ड में क्या डिमांड उठी वुमेन के लिए कि वुमेन को एम्प्लॉयमेंट मिले, equal pay for equal work मिले, जितना आदमी को काम करने के लिए पैसा मिल रहा है उतना ही वुमेन को भी मिलना चाहिए, सोशल बेनिफिट्स इक्वली उसे भी मिलने चाहिए, टैक्सेशन बेनिफिट्स मिलने चाहिए एंड सो ऑन, ठीक है। वैसे मैं आपको बता दूं इंग्लैंड से पहले यार इंडिया में ही वुमेन को वोटिंग राइट्स मिल गए थे, जो कि काफ़ी बड़ी बात है, ठीक है। और अब रीसेंट वर्ल्ड में यार जिस तरीके से टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, ठीक है, जिस तरीके से हमारी सोच खुल रही है, तो वुमेन के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ निकल कर आई हैं उनकी एबिलिटीज़ के अकॉर्डिंग। वुमेन के लिए भी कहा जा रहा है कि आप लोग भी ज़्यादा पढ़ो और ज़्यादा क्वालिफाई करो, ट्रेनिंग करो, ठीक है, ताकि रिस्पेक्टेबल करियर्स आपको मिल सके। It is now realize that women are fit to perform most of the jobs, ठीक है, दैट मैन डू। वैसे भी आज, आज के ज़माना काफ़ी बदल चुका है यार, जो मैं, जो आदमी काम कर सकता है वो वुमेन भी कर रही हैं। लास्ट में इस वीडियो की बहुत ज़रूरी चीज़ बताने वाली हूँ, एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप देने वाली हूँ, तो मिस मत करना अगर अभी तक आप सुन रहे हो तो, ठीक है। Equal rights for women are no longer questioned in enlightened circles. जहाँ पे देखो आज के ज़माने में वैसे इक्वल राइट्स वुमेन को भी मिल रहे हैं एंड मेन को भी मिल रहे हैं, समझ रहे हो, ज़्यादा डिफरेंस नहीं रह गया है मेरे हिसाब से, जिस तरीके से मैं देख रही हूँ सोसाइटी को। सो, अब बारी है कंक्लूजन की। एक पॉइंट यहाँ पे बहुत बता दूँ ज़रूरी है, प्लीज़ भगवान से मनाना कि तुम्हें feminism पर क्वेश्चन तुमसे पूछा जाए। क्यों पूछा जाए? बिकॉज बहुत ज़्यादा मैटर है यार लिखने को। अगर आप रीसेंट एग्जाम्पल्स दे दोगे वुमेन एम्पावरमेंट के, भाई आपका आंसर निखर कर आने वाला है, बिल्कुल चमक जाएगा आंसर। कुछ रीसेंट एग्जाम्पल्स मैंने भी यहाँ पर दिए हैं, जैसे कि permanent commission for women in Indian army. भाई कितना चला था ये टॉपिक, 39 वुमेन ने सुप्रीम कोर्ट में फाइट किया था इसके लिए केस, बहुत बड़ी जीत मिली है औरतों को इस मामले में यार, लेडीज़ को। परमानेंट कमीशन मिल गया है इंडियन आर्मी में वुमेन के लिए। प्लीज़ लिखना आंसर में, आई रिक्वेस्ट यू ऑल। और इस बार का वुमेन्स डे का थीम क्या था पता है? Women in leadership achieving an equal future in a COVID nineteen world. भाई साहब ये सारी चीज़ें ज़रूर लिख कर आना आंसर में। रीसेंट जितना डाल सकते हो यार ज़रूर डालना, अपनी वर्ड लिमिट में रह के, आपका आंसर बहुत सही लगेगा, ट्रस्ट मी, इस बारे में trust me. So I hope हमने आज जो भी डिस्कस किया आपको समझ में आया हो। I know मैं थोड़ा फास्ट गई हूँ, अगर कोई चीज़ छूट गई हो तो प्लीज़ comment section में बता देना, मैं ट्राई करूँगी आंसर करने का। lawpeeps मेरी Insta आईडी है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ भी आकर आप मुझे अपनी प्रॉब्लम बता सकते हो। I will try my best to solve your doubts. थोड़ी देर से ही सॉल्व करूँ लेकिन सॉल्व ज़रूर करूँगी यार, इसका प्रॉमिस है। किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो प्लीज़ बेफिक्र यार comment section में डाल देना या Insta पर मैसेज कर देना। So thank you for watching this video friends and we'll meet soon in the next video. Good luck.